दोस्तों, भारतीय वायुसेना के लापता विमान AN-32 का मलबा अरुणाचल के सियांग जिले में दिखा है। प्लेन की टोह लेने में 7 दिन से ज्यादा लग गए और अभी तक भी उस जगह पर पहुंचना चुनौतीपूर्ण बना हुआ है। दोस्तों, इस इलाके में घने जंगल है और वहां तक पहुंचना काफी कठिन है। ऐसे में मलबे वाली जगह पर कमांडोज को हेलीकॉप्टर से उतारा जाएगा और ग्राउंड पार्टी को वहां तक पहुंचने में अभी 1-2 दिन लग सकते हैं। दोस्तों, ईस्ट अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियों पर ऐसे हादसे पहले भी कई बार हो चुके हैं और कई विमान वहां पर गिर चुके हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भी इस इलाके में कई विमान गुम हो गए थे। चीनी सीमा के पास अरुणाचल प्रदेश के इस हिस्से में इतने हेलीकॉप्टर हादसे होते हैं कि इसे दुनिया का दूसरा बरमूडा ट्रायंगल कहते हैं। दोस्तों, हम बताते हैं कि इसको क्यों इतना खतरनाक और बरमूडा ट्रायंगल बोला जाता है। अलग-अलग रिसर्च में एक बात निकल कर आई है कि इस एरिया के आसमान में बहुत ज्यादा टर्बुलेंस और 100 मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली हवाएं चलती हैं। यहाँ की घाटियों के संपर्क में ये हवाएं आने पर स्थिति बहुत ही विकट बना देती है और यहाँ उड़ान करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। साथ ही यहाँ की घाटियों और घने जंगलों में घिरे हुए किसी विमान के मलबे को तलाश करना अपने आप में एक मिशन बन जाता है और कई बार जिसको पूरा करने में सालों लग जाते हैं। दोस्तों, ये ऐसा इलाका है जहाँ पर द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान गिरे हुए विमान मलबे के रूप में अब तक मिल रहे हैं। यहाँ के पहाड़ों की ऊंचाई बहुत ज्यादा असमतल है और इसके चलते हवा का दबाव भी बदलता रहता है। इसी के चलते Tawang और सेला पास के Airspace को उड़ान के नजरिए से सबसे खतरनाक माना जाता है। साथ ही इस इलाके में हवा का दबाव पश्चिम से पूर्व की ओर होता है, जो उड़ान की दिशा के विपरीत होता है। कई बार हवा इतनी तेज रफ्तार में चलती है कि उसमें हेलीकॉप्टर अपने रास्ते से भटक जाते हैं और क्रैश हो जाते हैं। इसलिए क्षेत्र उड़ान के लिए बहुत ही खतरनाक है। दोस्तों, ये खबर आपको कैसी लगी हमें लाइक करके और कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, स्पेशल खबर देश दुनिया की ताजा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है। इसलिए अपडेट न्यूज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।